हम रस्मलाई केक बनाएंगे, इसके लिए हमने एक कप मैदा लिया है, यह है वन फोर्थ कप हमने मिल्क पाउडर लिया है, हाफ कप हमने दही लिया है, यह थ्री फोर्थ कप हमने पाउडर शुगर लिया है, वन थर्ड कप हमने ओईल लिया है, यह है बेकिंग पाउडर है, वन टी स्पून बेकिंग सोडा, हाफ टी स्पून और यह है इलाइची पाउडर है और यह थोड़ा सा फूट कलर है पहले हम यह है ओईल, कर्ड और पाउडर शुगर को मिला करके अच्छे से वीट कर लेंगे यह हमारा मिक्स हो गया है अब हम इसको 2 मिनट के लिए साइट में रख देंगे और यह कंटेनर लेंगे यह 6 इंच का नटेनर है इसको हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे और इसके साइट में हम यह पेपर रख देंगे पेपर रख दिया है हमने अब हम इस पेपर पेबी थोड़ा सा ओईल लगा देंगे ओईल अच्छे से लगाना है कंटेनर बन करके तैयार है अब हम यह वांपस से ले लेंगे और अब इसमें मैदा डालेंगे इसमें मिल्क पाउडर डालेंगे बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा इसको कटेंड फोल्ड करते हुए हम मिक्स कर देंगे अब हम इसमें यह है इलाइची पाउडर डालेंगे और 140 स्पून आलमंड एसेंस अब इसकी कंसेंटेंसी बहुत थिक लग रही है अब इसमें हम रस मलाई का रस डालेंगे रस थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे इसकी कंसेंटेंसी जबता सही नहीं हो जाती आब इसको अच्छे से मिर्क्स करेंगे अब इसकी कंसेटेंच से बिल्कुल सही है अब हम इसको कंटेनर में डाल देंगे अब हम कड़ाई को 10 मिनट के लिए प्री हीट करके 40 मिनट के लिए इस केक को बेक कर लेंगे हमारा केक बन करके तयार है बहुत ही अच्छी तरीके से बेक हुआ है अब हम इसे ठंडा करके और फ्रीज में एक गंटे के लिए रख देंगे उसके बाद हम इसकी आइसिंग करेंगे केक हमारा ठंडा हो गया है अब हम इसकी आइसिंग कर लेंगे आइसिंग के लिए हमने प्रोपोलाइट की नौन डेरी क्रीम ली है यह क्रीम हमने एक कप ली है अब हम इसे बीटर से बीट कर लेते हैं गर्मी बहुत ज़्यादा है इसलिए हमने इसके नीचे आइस रख ली है यह हमारी सॉफ्ट पिक बनी है अब हम इसमें यह रस मलाई की थोड़ी सी रस डाल देंगे और इससे बिल्कुल स्टफ पिक आने तक हम इसको बीट कर लेंगे हम बिल्कुल थोड़ा सा वन ड्रॉप करीक हम इसमें यलो कलर डालेंगे और इसको अच्छे से बीट करेंगे अब हम इस केक को बीच में से काटके और दो लेयर्स में हम कट कर लेंगे देखे कितना सपॉँजी बना है अंदर से जाली कितनी अच्छी आई है अब हम इसके ऊपर यह जो रस मलाई की रस है उससे हम इसको सोक कर देंगे मलाई से हमने पूरा अच्छे से सोक कर दिया है अब हम इसके ऊपर यह क्रीव लगए और इसको अच्छे से फैला देंगे क्रीम हमने फैला दी है अब इसके उपर हम थोड़े से रस्मलाई के पीसिस डाल देंगे जैसे पाइनपल केक में पाइनपल के पीसिस डालते हैं वैसे इसमें हम रस्मलाई के पीसिस डाल देंगे हमने पीसिस अच्छे से डाल दिये हैं अब इसके उपर हम ये केक की दूसरी लेयर रख देंगे और इसके उपर वापस से हम रसमलाई की रस से सोप करेंगे ये क्रीम हमने अच्छे से लगा दी है अब हम इसको आदे गंटे के लिए फ्रीज में रख देंगे उसके बाद हम इसकी फिनिशिंग करेंगे रखे वे हमको आदा गंटा हो गया है अब हम इसकी फिनिशिंग कर देते हैं अब यह प्लास्टिक शीट लेंगे और इसको हम प्लेन करेंगे हमारे केक की फिनिशिंग हो गई है अब हमने इसमें यह एक बड़ा वाला इस्टार नोजल लिया है इस पाइपिंग बैग में हम यह क्रीम बढ़ देंगे इस पे तोड़े से यहां पे रोस्टिक बढ़ेंगे अब हम इसके बीच में यह थोड़े से ड्राय नर्स पिस्ता और बदाम की कत्रन डाल देंगे और थोड़ी सी हम लिया है रोस पेटल्स सुखी वी ड्राय रोस पेटल्स डाल देंगे इसके उपर भी थोड़े से ड्राय नर्स डाल देंगे थोड़ी सी है ड्राय रोस पेटल्स डाल देंगे थोड़ी सी यह ड्राय नर्स हम साइड में भी डाल देंगे अब इसके साइड में बॉर्डर लगा देंगे देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा बन करके तयार हुआ है हमारा रस्मलाई का केक अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजेगा अगर आप मेरे चैनल में नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और साथ में पास में लगी भी बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजेगा ताकि मेरे आने वाले वीड आप तक पहुन सकें थैंक यू